Eyebrows and eyelashes, ये दो ऐसे चीज़ें हैं जो आपके खूबसूरती को घटा भी सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं। कैसे बढ़ा सकते हैं? जिनके पास बिल्कुल घना आइब्रोज़ है, बिल्कुल घने हैं आइब्रोज़ पर बाल, उनके लिए कोई प्रॉब्लम का बात ही नहीं है। बस उनको सिंपल सा पार्लर जाना है एंड एक अच्छा सा शेप दे देना है, बस उनके लिए तो हो गया। बट जिनके आइब्रोज़ पर बाल ही नहीं है, ऑब्वियसली बाल हैं बट बहुत कम है, ना के बराबर है, दूर से देखने से पता भी नहीं चलेगा कि यार इसकी आइब्रोज़ भी है या फिर नहीं है। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है क्योंकि वे पार्लर भी जाना चाहे तो पार्लर में जाकर क्या कराएं, क्या शेप दे, यहाँ बाल होंगे तभी तो शेप दिया जा सकता है ना, तो ऐसा सिचुएशन हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपके साथ भी ऐसा सिचुएशन है ना तो बस आप इस वीडियो को लास्ट तक देखो। एंड ये जो मैं रेमेडी शेयर कर रही हूँ ये मेरा फेवरेट रेमेडी है अपने आइब्रोज एंड आई को ग्रो करने के लिए। तो मैं इसे थ्री मंथ से यूज़ कर रही हूँ एंड मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। मेरे eyelashes का अगर हम बात करें ना तो मैं बहुत ज़्यादा एम्बेरसिंग फील करती थी क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग मुझे चिढ़ाते थे कि यार इसकी eyelashes हैं ही नहीं। मेरे eyelashes में बालों का बहुत ज़्यादा कमी था, एक दो बाल ही थे, गिन के आप बता सकते थे कि मेरे eyelashes पर कितने बाल हैं, ऐसा कंडीशन था एंड बिल्कुल छोटे छोटे से थे। एंड अभी आप देख सकते हैं मेरे eyelashes पहले के कंपेयर में काफ़ी अच्छे हो गए हैं, काफ़ी लंबे हो गए हैं एंड काफ़ी घने भी हो गए हैं। बहुत ज़्यादा लंबे नहीं हुए हैं क्योंकि जो eyelashes के बाल होते हैं ना उनका ग्रोथ बहुत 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 धीरे होता है। तो इसलिए अगर आप में पेशेंस है ना तभी आप इस रेमेडी को यूज़ करना, क्योंकि दो चार दिन में आपको रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। तो गाइस इस रेमेडी को, इस ऑयल को बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या-क्या चाहिए होगा इस पर हम बात करते हैं। सबसे पहले आपको लेना है अरंडी का तेल, castor oil. ये बहुत तेज़ी से आपके बालों को बढ़ाने में एंड रीग्रोथ में हेल्प करता है। तो आपको लेना है दो चम्मच castor oil. फ्रेंड्स आप जितना चाहते हैं ना उसके अकॉर्डिंग आपको सारा इंग्रेडिएंट लेना है। मैं टू मंथ के लिए इसे प्रिपेयर कर रही हूँ तो इसलिए मैंने दो चम्मच castor oil लिया है। एंड अब हमें चाहिए vitamin e capsule. आप कोई भी ब्रांड का vitamin e capsule यूज़ कर सकते हैं, बट मैं आपको हमेशा की तरह आज भी यही कहूँगी कि आप ओजीवा ब्रांड का vitamin e capsule यूज़ कीजिए, बहुत अच्छा इससे रिजल्ट मिलता है। बात करते हैं थर्ड इंग्रेडिएंट के बारे में। तीसरा जो चीज़ आपको चाहिए वो है जैतून का तेल, olive oil. फ्रेंड्स हमने पहला इंग्रेडिएंट लिया है castor oil, सेकेंड इंग्रेडिएंट लिया है विटामिन ई। ये दोनों ही बहुत ज़्यादा थिक होता है ना, तो इसे हमें डाइल्यूट करना है। डाइल्यूट करने के लिए हम कोई भी कैरियर ऑयल यूज़ कर सकते हैं, बट बेस्ट होगा अगर आप जैतून का तेल लेते हैं तब। दो चम्मच olive oil डाल दीजिए, ठीक है। हमारा तीसरा इंग्रेडिएंट हो गया। अब चौथा इंग्रेडिएंट आपको लेना है मेथी दाना या फिर Dana methi, जो भी आप कह लो। ये आपको लेना है आधा चम्मच। फ्रेंड्स Dana methi जो होता है ना, ये आपके स्किन के लिए भी एंड आपके हेयर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा वर्क करता है, ये आप सभी को अच्छे से पता है। एंड फिफ्थ जो इंग्रेडिएंट हमें चाहिए वो है kalonji. Kalonji seeds हमारे बालों को काला बनाने में एंड हमारे बालों को उगाने में एंड बालों को बढ़ाने में बहुत अच्छा काम करता है, बहुत अच्छा इससे रिजल्ट मिलता है।
तो ये हमने पांच इंग्रेडिएंट ले लिया। अब ये पांचों इंग्रेडिएंट को आप एक कटोरे में बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लीजिए एंड डबल बॉयलर मेथड से आपको इसे 10 मिनट तक गर्म करना है, ठीक है। 10 मिनट तक आपको इसलिए गर्म करना है ताकि ये जो मेथी एंड कलौंजी हमने यूज़ किया है इस पर, इसका गुडनेस इस ऑयल में आ जाए। ये ऑयल हमें यूज़ में लाना है। इसे यूज़ कैसे करना है ये चीज़ मैं आपको बताती हूँ। इसे यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। अगर आपके पास रोल ऑन बॉटल है ना, तो आप इस ऑयल को इस बॉटल में ट्रांसफ़र कर लीजिए एंड सिंपली बस आप जैसे हम वैसलीन यूज़ करते हैं ना, सेम वैसे ही आप यहाँ अप्लाई कर लीजिए एंड आई पर अप्लाई कर लीजिए। बहुत ही सिंपल है, बट ये बॉटल परचेस करने का भी कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल सा कोई भी कंटेनर में इसे फिल कर लीजिए, भर लीजिए, रख लीजिए एंड उसके बाद आप कोई भी कॉटन बोर्ड इस पर डिप कीजिए एंड अपने आइब्रोज पर अच्छे से लगा लीजिए। एंड अगर पॉसिबल हो तो आप मस्कारा ब्रश से इसे यूज़ कीजिए, बहुत अच्छा इससे रिजल्ट मिलता है। क्योंकि एक तो ब्रश करते हैं जब हमारे आइब्रोज़ को एंड eyelashes को, तो इससे ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है एंड eyebrows and eyelashes बहुत जल्दी ग्रो करते हैं, ठीक है। तो आप मस्कारा ब्रश से इसे यूज़ कर सकते हैं या फिर कॉटन बड से भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कब करना है, आप डेली रात में सोने से पहले आप इसे अप्लाई कर लीजिए, रात भर ऐसे ही छोड़ दीजिए, सुबह में इसे बिल्कुल अच्छे से आपको धो लेना है, ठीक है। दिन में अगर आप इसे अप्लाई करते हैं तो फिर धूल मिट्टी चिपकने लगेगा एंड आपके eyelashes एंड आइब्रोज तो जो है वो भी नहीं रह जाएंगे, इसलिए आपको इसे रात में ही अप्लाई करना है। अब आप पूछेंगे कि कोई इससे साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं, इससे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इजीली अपने eyelashes पर इसे लगा सकते हैं एंड इसका बेनिफिट ले सकते हैं। अगर हमारे आँखों में चल गया तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको जलन भी नहीं होगा एंड कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं होंगे। बट ज़बरदस्ती आपको अपने आँखों पर नहीं लगा लेना है, थोड़ा सावधानी से आप करेंगे तो ये सिर्फ eyelashes पर ही लगेंगे, ठीक है। एंड विद इन थ्री मंथ्स आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। आप डिफरेंस खुद ही देख लेना, मैं क्या ही तारीफ़ करूं, मैंने तो ये एक्सपीरियंस किया है, मुझे बहुत पॉजिटिव रिजल्ट मिला है। बस यही था आज का हमारा टॉपिक। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो पसंद आया, आपके लिए थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल हुआ तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से ही हमें सपोर्ट मिलता है। तो गाइस आज का वीडियो हम यहीं पर एंड करते हैं। बट फ्रेंड्स मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप थ्री मंथ तक इस ऑयल को यूज़ करने के बाद जो आपका एक्सपीरियंस होगा उसे आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि इससे लोगों को बिलीव हो पाए कि सच में ये रेमेडी बहुत ज़्यादा वर्किंग है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।